हेलो फ्रेंड्स, जब आपको बच्चा नहीं लग रहा होता है तो आपको डॉक्टर एक जांच प्रिस्क्राइब करते हैं जिसको बोलते हैं कि diagnostic hysteroscopy laparoscopy plus chromopertubation test, यानी कि DHL CPT। अब आपको लगता है कि अरे डॉक्टर ने ये क्या बता दिया, ये क्या नई नया टेस्ट लिख दिया और इसका कैसे होगा, क्या होगा, कैसे कराना होगा, इसमें कितना कॉस्ट लग जाएगा और मुझे कितने दिन अस्पताल में भर्ती रहना पड़ेगा या बिना भर्ती कराए हो जाएगा। तो बहुत सारे सवाल हमारे जहन में उठने लगते हैं। तो मैं Dr Sushila Saini आज आपके सामने लेकर आई हूँ DHL CPT का सच, आखिर इसे कैसे करते हैं, क्यों करवाना चाहिए और इससे क्या फ़ायदा हो सकता है। जब भी पेशेंट डॉक्टर के पास पहुंचता है और ये बोलता है कि वो कंसीव करने के लिए ट्राई कर रहे हैं बट उनको बच्चा नहीं लग पा रहा है और उन्होंने काफ़ी सारी जांचें ऑलरेडी करवा रखी हैं, जैसे कि एक HSG जांच होती है जिसमें एक बच्चेदानी में दवाई डालकर एक्सरे खींचा जाता है और उसमें ये बताया जाता है कि ट्यूब्स ब्लॉक हैं या ट्यूब सही नहीं है या बच्चेदानी के अंदर किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम दिख रही है, या सब कुछ सही होने के बाद में भी यदि बच्चा नहीं लग रहा है तो फिर डॉक्टर आपको दूरबीन की जांच बोलते हैं। दूरबीन की जो जांच होती है उसको मेडिकल लैंग्वेज में diagnostic hysteroscopy, laparoscopy and chromopertubation बोला जाता है। एक हमारा पिछला वीडियो जिसमें हमने बात की कि हिस्टेरोस्कोपी क्या होती है और एक हमने अलग वीडियो में बता भी रखा कि लेप्रोस्कोपी क्या होती है, बट हम कंबाइंडली आज बताते हैं वापस से कि हिस्टेरोस्कोपी यानी कि बच्चेदानी की दूरबीन से जो जांच होती है, जो बच्चेदानी के रास्ते से होती है उसे हिस्टेरोस्कोपी बोलते हैं, और जब पेट में दूरबीन डालकर जांच की जाती है तो उसे लेप्रोस्कोपी बोलते हैं, और जब दोनों जांचें एक साथ की जाती है तो उसे Diagnostic Hystero Laparoscopy बोला जाता है। तीसरा टर्म यहाँ आता है क्रोमोपर्ट्यूबेशन। क्रोमो का मतलब होता है रंग, पर्ट्यूबेशन का मतलब आप किसी ट्यूब के अंदर कुछ दवाई, मेडिसिन या कुछ पानी डाल रहे हैं जिससे कि ट्यूब का लीकेज पता चल सके कि ट्यूब खुली है या बंद है। तो ये जो जांच की जाती है, पेट में दूरबीन डालते हैं तो ऊपर से पेट के अंदर यानी बच्चेदानी की जांच हो जाती है कि बच्चेदानी बिल्कुल सही है, उसमें गांठ या और कोई प्रॉब्लम नहीं है, दोनों तरफ की अंडेदानी सही है, दोनों तरफ की ट्यूब से वो बिल्कुल सही है, ट्यूब और ओवरी का रिलेशनशिप बिल्कुल ठीक है, और जो बच्चेदानी के पिछले हिस्से में और कोई बीमारी या आते वाते कहीं चिपकी हुई तो नहीं है, या और कोई ऐसी प्रॉब्लम जो हमारे दिमाग में नहीं आई हो लेकिन अंदर आपके पेट के अंदर पल रही हो तो वो भी सामने दिख जाएगी। इसको सीधे तरीके में ये समझ सकते हैं कि पेट के अंदर जाके देखना कि आखिर पेट में चल क्या रहा है। इसी प्रकार बच्चेदानी का जब नीचे से दूरबीन डालकर देखते हैं तो बच्चेदानी के अंदरूनी हिस्से में क्या चल रहा है वो पता चल जाता है, यानी कि बच्चेदानी के अंदर कोई पॉलिप है, गांठ है, ट्यूमर है, फाइब्रॉइड है, एडिजन्स हैं, तो ये सारी चीज़ें आराम से पता चल जाती है। और जब नीचे से बच्चेदानी के रास्ते से यानी कि सर्विक्स से मिथाइलिन ब्लू डाई डाले जाते हैं, नीले रंग की कलर होता है, पानी में मिला के डाला जाता है, और जब नीचे से इसको पुश किया जाता है तो जब ऊपर की दूरबीन से हम लोग देखते हैं तो दोनों तरफ हमें ये रंगीन पानी दिखाई देता है नीले रंग का। तो ये जो नीले रंग का पानी है उसे हम लोग जॉय ऑफ ब्लू ज़रूर कहते हैं, क्योंकि जब भी हमें ये पेट के अंदर दिखता है तो हमें बड़ी खुशी होती है कि यस, इसकी दोनों ट्यूब्स बिल्कुल ठीक है। लेकिन कई बार ये ट्यूब में पानी नहीं दिखाई देता, नीला रंग हमें पानी पेट के अंदर नहीं दिख पाता, तब हमें बड़ा अफसोस होता है कि हाँ नहीं, इसकी ट्यूब्स ब्लॉक है। तो इस तरीके से डायग्नोसिस बनता है कि ट्यूब्स खुली हैं या बंद हैं। अब कई बार ट्यूब्स सिर्फ फिम्ब्रिया चिपके होते हैं या आ, कुछ ऐसी बीमार, हल्की सी बीमारी है कि जिसको कैंची डालकर या कोई instrument डालकर खोला जाता है, या कई बार नीचे से ट्यूब ब्लॉक हो तो नीचे से तार डालकर उसे खोला जाता है, इसे ट्यूबल कैन्युलेशन बोलते हैं। लेकिन कई बार हो सकता है कि पूरी तरीके से बीमारी सही नहीं हो पाए, क्योंकि कई बार ट्यूब्स परमानेंटली डैमेज हो चुकी होती हैं। तब हम आपको ये राय देते हैं कि आपका नॉर्मल प्रेगनेंसी होने में तकलीफ हो सकता है तो आप आईवीएफ या टेस्ट ट्यूब बेबी की तरफ भी जा सकते हैं। तो इस तरीके से आपको ये समझ में आया कि ये जो टेस्ट, दूरबीन वाली जो जांच डॉक्टर आपको बताता है वो फाइनल अल्टीमेट टेस्ट है, जिसके आधार पर ये डिसाइड किया जाता है कि आपके बच्चेदानी या ट्यूब्स या ओवरी के अंदर कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, और जो प्रॉब्लम है वो सही हो सकती है या नहीं हो सकती है, आपकी ट्यूब्स खुली हैं या बंद हैं, या आपकी ट्यूब्स अगर बंद हैं तो सही हो सकती हैं या नहीं हो सकती हैं। तो अगर कोई भी चीज़ सही हो सकती है तो डेफिनेटली वो साथ के साथ सही कर दी जाती है। अगर वो सही नहीं हो सकती तो आपको बता दिया जाता है कि वो ट्यूब्स में ये प्रॉब्लम है या बच्चेदानी में या ओवरीज के अंदर ये प्रॉब्लम है जो कि सही नहीं हो पाएगी। उसके लिए फिर आगे का आपको रास्ता बताया जाता है कि टेस्ट ट्यूब बेबी या आईवीएफ या और कोई जो भी ऑप्शंस अवेलेबल होते हैं वो डॉक्टर आपको काउंसल करते हैं। मेरे हिसाब से आपको ये अब ये कन्फ्यूज़न नहीं रहेगा कि आखिर DHL CPT क्या होता है। आपके लिए भी अब आप ये समझ गए हैं, तो यदि डॉक्टर आपको सजेस्ट करते हैं तो आप इसे ज़रूर करवा लीजिए। अब जब दूरबीन की जांच आपको सजेस्ट कर दी गई है तो वो आपके दिमाग में अगला सवाल ये आएगा कि आखिर ये कैसे होगी, अनस्थेसिया के साथ होगी, बिना अनस्थेसिया होगी। तो चूंकि एक ये ऑपरेशन है, इसमें पेट के अंदर दूरबीन डाली जाती है तो पूरी बेहोशी देखकर ही ये किया जाता है। नाम इसका जांच है लेकिन इसका साथ में इलाज भी होता है, तो एक ऑपरेशन की तरह ही होता है। इसमें भी पेट के ऊपर अम्बिलिकस के ऊपर एक छोटा सा एक सेंटीमीटर का कट लगता है, साइड में दो कट लगते हैं जिसमें छोटे छोटे से दो instrument हमारे अंदर जाते हैं, दूरबीन अंदर डालते हैं। तो पूरी बेहोशी देके ही ये ऑपरेशन होता है, इसलिए आपको अस्पताल में पहले बेहोशी की जांचें करवानी पड़ती है, फिटनेस लेनी पड़ती है, फिर उसके बाद में आपका ऑपरेशन होता है और एक से दो दिन के लिए भर्ती रहना पड़ सकता है अगर कोई बीमारी निकलती है। और यदि आपकी कोई बीमारी नहीं निकलती और नॉर्मल होता है तो सेम डे डिस्चार्ज हो सकता है या विद इन ट्वेंटी फोर आवर्स आपका हॉस्पिटल से डिस्चार्ज हो सकता है। जनरली इस ऑपरेशन के बाद या जांच के बाद कोई परहेज़ नहीं बताया जाता है, लेकिन फिर भी आप एक से दो दिन का अगर रेस्ट करना चाहें तो आप कर सकते हैं।
लेकिन अगर कोई मेजर ऑपरेशन अगर साथ में परफॉर्म किया गया है, कई बार होता है कि कोई बीमारी पहले से पता नहीं होती और अंदर जाने के बाद पता चलती है, तो हो सकता है कि डॉक्टर आपको दो से तीन दिन के लिए अस्पताल में रोकें। तो ये पहले से ही डिसाइड हो जाता है जनरली कि क्या-क्या प्लान होना है, बट कई बार सरप्राइजेस भी एब्डोमेन के अंदर मिल जाते हैं। तो एक से दो दिन आप मानकर चलें जब भी आप ये जांच के लिए प्लान करते हैं। अगर आप फ्राइडे ऑपरेशन करवाते हैं तो आप सैटरडे संडे आराम से हॉस्पिटल में रुके, मंडे को आप अपना काम ज्वाइन कर सकते हैं। और ये जनरल एनेस्थीसिया के बिना ये जांच नहीं पॉसिबल हो पाती, तो उसके लिए फिटनेस लेना भी ज़रूरी होता है। हम आपसे फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक नमस्कार।